नमस्कार साथियों, तो करंट अफेयर्स की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज जो ये टॉपिक था ना कल बुक्स का, ये कुछ बचा हुआ है, कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक इसमें अभी भी बची हुई हैं, इसलिए हम ये रख लेते हैं आज। और जो आपके टेस्ट की बात थी ना, वो टेस्ट तो आपके सैटरडे और संडे, क्योंकि उसके लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए उन्हें बहुत मतलब बेहतरीन सा बनाने के लिए, और जल्दी में मैं बनाना नहीं चाहता, ठीक है। थोड़ा बेहतर सा बनाने के लिए जो टाइम चाहिए तो सैटरडे और संडे बच्चों, ठीक है। सैटरडे फिफ्टी क्वेश्चंस का और संडे भी फिफ्टी का, फिफ्टी से दस पाँच ऊपर नीचे अगर होता है तो वो भी देख लेंगे, ठीक है। तो सैटरडे को जो होगा एक से लेके छः क्लास का, एक से छः क्लास, और ये होगा सात से लेके बारह क्लास, ठीक है। तब तक बारह क्लास हो जाएंगी। चलो <laughs> तो अभी शुरू करते हैं प्रमुख पुस्तकों वाला दूसरा, breaking the mould. Breaking the mould, इस पुस्तक में नाम तो आगे भी है लेकिन इतने से ही आपको पता चल जाएगा। ब्रेकिंग द मोल्ड जो पुस्तक है वो किसकी है? रघुराम राजन और रोहित लांबा। और ये कौन है बच्चों रघुराम राजन? पूर्व आरबीआई गवर्नर, ठीक है। इसलिए जब इनकी पुस्तक है तो सीधी सीधी सी वो महत्वपूर्ण हो ही जाएगी। तो ब्रेकिंग द मोल्ड किसकी है? रघुराम राजन और रोहित लांबा की पुस्तक है बच्चों, ठीक है। The book of life my dance with Buddha for success, ये तो बड़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है और ये आपको एक बार इसका पुस्तक का चेहरा दिख जाएगा ना, फिर इसे आप भूलोगे नहीं। तो the book of life my dance with Buddha for success, Vivek Agnihotri, ये वही हैं जिन्होंने वैक्सीन स्टोरी और कश्मीर फाइल्स को डायरेक्ट किया है, ठीक है। फायर ऑन द गैंग्स, मतलब गंगा के, गंगा पर क्या है बच्चों? फायर माने आग, ठीक है। तो राधिका अयंगर, ठीक है, आग है ना अयंगर, यहां मिलता मिलता हो जाएगा राधिका अयंगर, ठीक है। तो the fire of on the Ganges ये हो जाएगा बच्चों Radhika Iyengar. Through the broken glass, through the broken glass है टीएन सेशन की, ये पूर्व चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं और बहुत महत्वपूर्ण इनका नाम है। जो इलेक्शन कमिश्नर हैं उनमें बहुत महत्वपूर्णों में इनको माना जाता है। <laughs> एक बार फिर से देख लें, ब्रेकिंग द मोल्ड किसकी पुस्तक है? तो एक तो ये हो गए रघुराम राजन और साथ में है इनके रोहित लांबा बच्चों, ठीक है। रोहित लांबा और रघुराम राजन, ये दो लोग हैं ब्रेकिंग द मोल्ड, ठीक है बच्चों। री इमेजिनिंग इंडियाज इकोनॉमिक फ्यूचर, ये इसके साथ जुड़ेगा, हो सकता है जोड़ के ही पूछें। री इमेजिनिंग इंडियाज इकोनॉमिक फ्यूचर और ब्रेकिंग द मोल्ड ये किसकी है? रघुराम राजन और रोहित लांबा की है। <laughs> ठीक है बच्चों, the book of life, the book of life my dance with Buddha for success, ये पुस्तक है किसकी? विवेक अग्निहोत्री की बच्चों। ठीक है, फायर ऑन द गैंग्स ये किसकी है? तो ये राधिका अयंगर की है। फायर ऑन द गैंग्स किसकी है? तो राधिका अयंगर की है। किसकी है बच्चों? राधिका अयंगर की है, ध्यान रखना है, राधिका अयंगर। और ये है कौन सी? थ्रू द ब्रोकन ग्लास। हाँ भनु मैं कर रहा हूँ शायद। Hello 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 hello, आ रही है अभी आवाज? चलो बच्चों अभी आ रही होगी। ठीक है, तो यहाँ जल्दी से एक बार फिर से देख लो, कभी अब पता नहीं कहाँ पे आवाज़ चली गई थी, तो एक बार यहाँ फिर से दिखा देता हूँ मैं। ब्रेकिंग द मोल्ड, ये रघुराम राजन और कौन है साथ में? रोहित लांबा है। ठीक है बच्चों, the book of life my dance with Buddha for success Vivek Agnihotri की है। फायर ऑन द गैंग्स ये किसकी है? राधिका अयंगर की है। और टी एन सेशन की है थ्रू द ब्रोकन ग्लास। क्या है? थ्रू द ब्रोकन ग्लास बच्चों। Colours of devotion Anita Bharat Shah. Colours of devotion किसकी पुस्तक है? अनीता भारत शाह की। किसकी है? अनीता भारत शाह की बच्चों। द इंडियन मेट्रोपोलिस बहुत महत्वपूर्ण है, वरुण गांधी की है। ठीक है, मेनका गांधी और संजय गांधी के जो बेटे हैं, तो द इंडियन मेट्रोपोलिस किसकी है? वरुण गांधी की है। Colours of devotion Anita Bharat Shah. तो देखो हमारा डिवोशन होना चाहिए, है ना, किसके प्रति? भारत के प्रति। अरे या फिर ऐसे कह दो अनीता हमारा डिवोशन होना चाहिए भारत के प्रति, ठीक है, भारत के प्रति होना चाहिए। तो कलर्स ऑफ डिवोशन हो जाएगी अनीता भारत शाह, वहां पे याद हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलो the Indian metropolis Firoz Varun Gandhi या वरुण गांधी नाम से भी आ सकता है। नेशन कॉलिंग, ये एक आईएएस हैं, उन्होंने लिखी है, सोनल गोयल उनका नाम है, सोनल गोयल नाम है नेशन कॉलिंग उनका बच्चों पुस्तक का नाम है। और pitch side my life in Indian cricket Amrit Mathur. ठीक है बच्चों, pitch side my life in Indian cricket किसकी है? <coughs> अमृत माथुर की है। जल्दी से एक बार फिर से देखो, कलर्स ऑफ डिवोशन किसकी है? अनीता भारत शाह की। तो भाई डिवोशन होना चाहिए भारत के प्रति, अनीता भारत शाह। ठीक है, द इंडियन मेट्रोपोलिस लिखी है वरुण गांधी ने। किसने लिखी है? वरुण या Firoz Varun Gandhi. The Indian metropolis लिखी है बच्चों किसने? वरुण गांधी ने लिखी है। ठीक है, नेशन कॉलिंग किसने लिखी है? तो सोनल गोयल ने लिखी है। नेशन कॉलिंग सोनल गोयल ने लिखी है बच्चों। और ये है pitch side my life in Indian cricket, ये लिखी है अमृत माथुर ने। किसने? अमृत माथुर ने। भाई अमृत साई मिल जाना उसको तो, जिसे क्रिकेट में खेलने का मौका मिल जाए, ठीक है, जिसे इंडियन क्रिकेट में खेलने का मौका मिल जाए, तो my life in Indian cricket ये अमृत माथुर याद रखना है। ठीक है, वरुण गांधी की कौन सी है? द इंडियन मेट्रोपोलिस बच्चों। कलर्स ऑफ डिवोशन, डिवोशन होना प्रति चाहिए भारत के प्रति, अनीता भारत के प्रति होना चाहिए, तो अनीता भारत शाह हो गया बच्चों। ठीक है, द इंडियन मेट्रोपोलिस किसकी है? वरुण गांधी की है। नेशन कॉलिंग किसकी है? सोनल गोयल की है। और बच्चों यहां पर pitch side my life in Indian cricket ये अमृत <laughs> माथुर की है। ठीक है, रिवर्स स्विंग, रिवर्स स्विंग होगी बच्चों, रिवर्स स्विंग अशोक टंडन की है। किसकी है? अशोक टंडन। ठीक है बच्चों, अशोक टंडन की है रिवर्स स्विंग। वेस्टर्न लेन बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है क्योंकि इसे बुकर के लिए भी शॉर्ट लिस्टेड किया गया था। ठीक है, तो चेतना मारू की है क्या? वेस्टर्न लेन। रिवर्स स्विंग है अशोक टंडन की। The Yoga Sutra for children Rupa Pai ने लिखा है और अजय टू योगी आदित्यनाथ शांतनी शांतनु गुप्ता ने। ठीक है, तो रिवर्स स्विंग अशोक टंडन की है, वेस्टर्न लेन चेतना मारू की है, the Yoga Sutra for children Rupa Pai की है, अजय टू योगी आदित्यनाथ शांतनु गुप्ता की है, रिवर्स स्विंग अशोक टंडन की है, वेस्टर्न लेन तो ये चेतना मारू की है, the Yoga Sutra for children किसकी है? रूपा पाई की है। और बच्चों शांतनु गुप्ता की है अजय टू योगी आदित्यनाथ। ठीक है, चलो द रिवर्स स्विंग सबसे पहले अशोक टंडन वाली पुस्तक, द रिवर्स स्विंग सबसे पहले अशोक टंडन वाली पुस्तक बच्चों। दूसरी है वेस्टर्न लेन चेतना मारू की है और the Booker prize 2023 shortlisted, यानी जो बुकर के लिए कुछ गिनी चुनी पुस्तकें होती है ना, उनमें ऐसे चुना गया था। हालांकि इसने जीता नहीं, जीता किसने? प्रॉफिट सॉन्ग ने। जो जीता था ना उसे जीता प्रॉफिट सॉन्ग ने जीता इस बार बुकर प्राइज। ठीक है बच्चों, और प्रॉफिट सॉन्ग जो है किसने लिखी है?
पॉल लिंच ने लिखी है। किसने? पॉल लिंच ने लिखी है। तो ध्यान रखना है, चेतना मारू की ये जो पुस्तक है ये भी इंपॉर्टेंट है, इक्वली ये इंपॉर्टेंट है, इक्वली ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वेस्टर्न लेन भी याद रखना है। The Gita for children, the Gita for children ये वाला है बच्चों, the Yoga Sutra, the Yoga Sutra for children Rupa Pai की है। किसकी है? रूपा पाई की है बच्चों, है ना। और अजय टू योगी आदित्यनाथ शांतनु गुप्ता ने लिखी है। किसने लिखी है? शांतनु गुप्ता, गुप्ता ने पुस्तक लिखी है बच्चों। द गोल्डन ईयर्स कल भी हमने पढ़ी थी, रस्किन बॉन्ड की है, ठीक है। आजाद एक पुस्तक लिखी है और ये गुलाम नबी आजाद ने लिखी है, जो पहले अंग्रेज, अंग्रेज नहीं, जो पहले कांग्रेस पार्टी में थे और उन्होंने फिर क्या बदल दी बच्चों, पार्टी अपनी अलग बना ली है। तो गोल्डन ईयर्स रस्किन बॉन्ड की है, आजाद गुलाम नबी आजाद की है। हेरिटेज ट्रीज ऑफ गोवा, वहां के गवर्नर जो हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई, उनकी है हेरिटेज ट्रीज ऑफ गोवा। और the day I become a runner S Chattopadhyay, ठीक है, एस चट्टोपाध्याय ध्यान रखना है। The day I become a runner, तो कह रहा है भाई मैं जिस दिन रनर बन जाऊंगा ना, वो उस दिन मैं अपने चट्टोपाध्याय, चटपने जो होते हैं ना, फालतू की चीजें खानी, उनको छोड़ दूंगा, चटपटी चीजें खाना छोड़ दूंगा। जिस दिन मेरा क्या हो जाएगा, जिस दिन मैं एक रनर बन जाऊंगा, यानी कि अपने फिजिकल पे ध्यान देने लग जाऊंगा, ठीक है, तो चटपने छोड़ दूंगा, ठीक है, ये याद रखना है आपको। तो the golden years Ruskin Bond की है, आजाद गुलाम नबी आजाद की है बच्चों। हेरिटेज ट्री ऑफ, अ, जो गोवा है पी एस श्रीधरन पिल्लई की है। The day I become a runner S Chattopadhyay की है। तो the day I become a runner S यानी Sohini Chattopadhyay, the day I become a runner किसकी है? सोहिनी चट्टोपाध्याय की है। द गोल्डन ईयर्स किसकी है? रस्किन बॉन्ड की पुस्तक है। किसकी? रस्किन बॉन्ड की। गुलाम किसकी है? तो बच्चों ये गुलाम नबी आजाद की है। किनकी है? गुलाम नबी आजाद की है, ठीक है, गुलाम नबी आजाद की है, गुलाम याद रखना है। The light we carry, the light we carry वैसे तो यहीं से पता चल जाएगा आपको, फिर भी एक दो बार पढ़ लेना। Overcoming in uncertain time, the light we carry, तो ये बराक ओबामा की जो वाइफ हैं मिशेल ओबामा, उन्होंने ये पुस्तक लिखी है बच्चों, ठीक है, उन्होंने ये पुस्तक लिखी है, ठीक है। चलो, from dependence to self reliance, ये बिमल जालान की है, ये भी आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं बच्चों। तो फ्रॉम डिपेंडेंस, पहले हम किसी पे क्या करते थे, डिपेंड करते थे, फिर सेल्फ रिलायंस मतलब आत्मनिर्भर हो गए, तो ये बिमल जालान की है। The light we carry Michelle Obama की है। From dependence to self reliance Bimal Jalan की है। जीते जी इलाहाबाद, ध्यान रखना है, ममता कालिया की है। ममता कह रही है भाई कालिया नाग ने काट लिया मुझे, मुझे जीते जी इलाहाबाद डॉक्टर के यहाँ ले चलो। ममता कह रही है कालिया नाग ने मुझे काट लिया, मुझे जीते जी इलाहाबाद ले चलो डॉक्टर के पास। कहाँ ले चलो? डॉक्टर के पास। ऐसे याद आ जाएगा वहां पे, जब आप जब देखोगे ना तो याद आ जाएगा। तो ममता कह रही है कि भाई जीते जी इलाहाबाद ले चलो डॉक्टर के पास, क्योंकि कालिया नाग ने काट लिया है, ठीक है। G twenty at twenty twenty three the road map to Indian presidency, V Srinivas. V Srinivas दो तीन बार पढ़ना ही पड़ेगा बच्चों, घबराना मत इन पुस्तकों से। इन पुस्तकों के लास्ट में जो मैं पांच मिनट का रिवीजन करवाता हूं ना, बस आपको एक बार क्लास लेके वही देखनी है, वही देखनी है, और आप पुस्तक ठीक ही करके आओगे एग्जाम में, आप चिंता मत करना, घबराना नहीं, नाम इसमें थोड़े मुश्किल है। The light we carry Michelle Obama की है। From dependence to self reliance Bimal Jalan की है बच्चों, ठीक है। जीते जी इलाहाबाद ममता कालिया, और G twenty at twenty twenty three the road map to Indian presidency, ये वी श्रीनिवास की पुस्तक है, ठीक है। तो बिमल जालान ने लिखी है from dependence to self reliance बच्चों, ठीक है। मिशेल ओबामा ने लिखी है the light we carry overcoming in uncertain times बच्चों, ठीक है। जी ट्वेंटी एट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री ये वी श्रीनिवास ने लिखी है। और जीते जी इलाहाबाद किसने लिखी है? ममता कालिया ने लिखी है। किसने? जीते जी इलाहाबाद लिखी है ममता कालिया ने। किसने लिखी है? जीते जी इलाहाबाद लिखी है ममता कालिया ने बच्चों, है ना। कोल्ड ब्लड ब्लडेड लव ये गिरीश दत्त शुक्ला की है, ठीक है बच्चों। कोल्ड ध्यान रखना है, ब्लडेड लव गिरीश दत्त शुक्ला की है। दो पलकों की छांव में तो हेमा जोशी की है। किसकी है? हेमा जोशी। सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन, तो भाई ये तो पुराना टाइम है, तो पाठक राकेश पाठक, ऐसे ध्यान रखना है कि पाठक माने पढ़ने वाला, यानी सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन के बारे में पढ़ रहे हैं लोग, पाठक, ठीक है, राकेश पाठक हो जाएगा। और बिल्डिंग पार्टनरशिप तो कैप्टन हिमाद्री दास, कैप्टन के साथ ही तो बनाते हैं भाई, कैप्टन के साथ ही तो पार्टनरशिप बनाते हैं अगर क्रिकेट भी खेलते हैं, किसके साथ? कैप्टन के साथ ही बनाते हैं। तो cold blooded love Girish Dutt Shukla की है। दो पलकों की छांव में डॉक्टर हेमा जोशी की है। सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन डॉक्टर राकेश पाठक की है। और बिल्डिंग पार्टनरशिप है कैप्टन हिमाद्री दास की। किसकी? हिमाद्री दास की, ध्यान रखना है। तो गिरीश दत्त शुक्ला की है कोल्ड ब्लडेड लव, क्या है? Cold blooded love. दो पलकों की छांव में हेमा जोशी की है। कोल्ड ब्लडेड लव किसकी है? गिरीश दत्त शुक्ला की है। दो पलकों की छांव में हेमा जोशी की है। और बच्चों राकेश पाठक जो हैं उन्होंने लिखी है सिंधिया और अट्ठारह सौ सत्तावन। क्या लिखी है? सिंधिया और अट्ठारह सौ सत्तावन। बच्चों master residential real, real estate, real estate के बारे में जानकारी देती है पुस्तक। रियल एस्टेट जो होता है हमारा मकानों को खरीदना, बेचना, बनाना, इस टाइप से, ठीक है। तो master residential real estate Ashwinder Singh की है। किसकी? अश्विंदर सिंह की। वार एंड वुमेन है डॉक्टर एम ए हसन की। किसकी है? एम ए हसन की है। The autobiography of God ये लीना सिंह की पुस्तक है। और monsoon a poem of love and longing ये किसकी है? अभय के की। किसकी? अभय के की। तो मास्टर रेजिडेंशियल ये जो बच्चों रियल एस्टेट है अश्विंदर सिंह की है। वार एंड विमेन ये किसकी है? एम ए हसन की है, ठीक है। वार एंड विमेन किसकी है? एम ए हसन की। ऑटोबायोग्राफी ऑफ गॉड किसकी है? लीना सिंह की है। Monsoon a poem of love and longing Abhay K की है। किसकी? Abhay K. Master residential real estate Ashwinder Singh की है। War and women doctor M A Hasan की है। ऑटोबायोग्राफी ऑफ गॉड लीना सिंह की है। और monsoon a poem of love किसकी है? तो ये अभय के लॉन्गिंग की है बच्चों, ठीक है। चलो prism the ancestral abode of rainbow. Prism, prism किसे बोलते हैं? मतलब प्रिज्म जैसे होता है ना, जैसे आपका शीशा होता है उसी तरह का प्रिज्म भी होता है। तो prism the ancestral abode of rainbow, तो विनोद मनकारा किसकी है? विनोद का मन कर रहा है कि भाई शीशा प्रिज्म देख लूं मैं, प्रिज्म देख लूं, क्या देख लूं? प्रिज्म देख लूं, शीशा देख लूं थोड़ा सा, विनोद का मन कर रहा है ऐसे, ठीक है। चलो कथकली डांस थिएटर के के गोपाल कृष्णन, ठीक है। कथकली ये तो नाम से ही थोड़ा सा लग रहा है वैसे ही, कथकली तो के के Gopal Krishnan. Kathakali dance theatre K K Gopal Krishnan. Prism the ancestral abode of rainbow Vinod Mankara की है। कथकली डांस थिएटर के के गोपाल कृष्णन की, की है बच्चों। कलेक्टिव स्पिरिट कंक्रीट एक्शन ये है शशि शेखर वेमपत्ति की। किसकी? शशि शेखर वेमपत्ति की। और my life as a comrade ये के के शैलजा की है। किसकी है?
के के शैलजा की है। याद कैसे करेंगे वही बता रहा हूं, आप पढ़ते तो जाओ, क्लास लास्ट करो तब पता चलेगा कि याद कैसे होगा। Prism the ancestral abode of rainbow, Vinod का मन कर रहा था भाई प्रिज्म देखने का, विनोद का। के के गोपाल कृष्णन ध्यान रखना है, कथकली, के के कथकली को के के गोपाल कृष्णन याद हो जाएगा। कलेक्टिव सिटीज कंक्रीट एक्शन तो शशि शेखर वेम्पत्ति की है। और my life as a comrade K K Shailaja, कौन है? के के शैलजा है। शायद ये लास्ट वाली होगी, फिर हम याद करेंगे, है ना। नीलावू कुडीचा बच्चों सिमहंगा, ये एस सोमनाथ की है और बड़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है, लेकिन नाम बड़ा उल्टा है, ठीक है। नीलावू कुडीचा सिमहंगल एस सोमनाथ की है। Monsoon a poem of love and longing, ये अभय के की है बच्चों, ध्यान रखना है। APJ Abdul Kalam memories never die, Naseema Marakkar और बच्चों वाई एस राजन, ठीक है। देखो APJ Abdul Kalam memories never die, memory कभी नहीं मरती हैं। देखो भाई अब वो कह रहा है नसीमा, नसीमा मरे क्या, ये मेमोरी कभी मरे क्या नहीं, नहीं मरती। जैसे ये कह रही है पुस्तक कि मेमोरी कभी नहीं मरती, यादें कभी नहीं मरती, तो भाई नसीमा ये मरे क्या, ये मरे हैं क्या? नहीं भी ये नहीं मरती, ठीक है, ये बिल्कुल नहीं मरती है ना। वाई एस राजन और है इनके साथ में। और Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924 से 1977, ये अभिषेक चौधरी की है। किसकी? अभिषेक चौधरी की। <laughs> यहां तक बस हमें एक आइडिया लेना था, अब हम करेंगे इस पे मेहनत याद करने पे। <laughs> देखो जब भी रिवीजन करोगे आप यहां से आगे करोगे, रिवीजन करना है, ये किताबें ही मैक्सिमम चीजें मैं आपको याद करा दूंगा, जरूर करा दूंगा, लेकिन ये किताबें ऐसी हैं ये आसानी से होती नहीं है ना, इनके लिए आपको थोड़े एक्स्ट्रा एफर्ट करने पड़ेंगे। ये ऐसा करना पड़ेगा कि जो कल की थी ना उसे आज पांच मिनट के लिए देखो, आज की को कल देखो, फिर परसों फिर कल वाली को देखो, फिर है ना ये दो दो हर दो दिन के अंतर पे दो चार बार देखनी पड़ेंगी। Breaking the mould, breaking the mould तो उसकी थी ना, ध्यान रखेंगे ना, रघुराम राजन और बच्चों रोहित लांबा की, बिल्कुल ब्रेकिंग द मोल्ड तो उन्हीं की थी। The book of life, my dance with Buddha for success, तो बुद्धों के बुद्ध के साथ कौन कर रहा था? बुद्ध के साथ तो डांस कर रहे थे विवेक अग्निहोत्री। बुद्ध के साथ विवेक अग्नि में डांस कर रहे हैं, कहां कर रहे हैं? अग्नि में डांस कर रहे हैं बच्चों। फायर ऑन द गैंग्स क्या राधिका अयंगर की है? फायर ऑन द गैंग्स है ना, तो गंगा अयंगा, गंगा अयंगा इस तरह से याद करेंगे। और through the broken glass T N Seshan, ठीक है, थ्रू द ब्रोकन ग्लास भाई टी एन टी, टी माने टी, एन मतलब नॉट, नॉट शेष माने बची हुई, टी शेष नहीं है, क्यों? थ्रू द ब्रोकन ग्लास, वो तो टूटे हुए ग्लास में से निकल गई। टी तो अब एन मतलब नहीं है, शेष बची हुई, टी तो शेष बची हुई नहीं है क्योंकि वो तो निकल गई। किससे निकल गई बच्चों? वो तो टूटे हुए ग्लास से, थ्रू द ब्रोकन ग्लास निकल गई। तो ब्रेकिंग द मोल्ड किसकी है? रघुराम राजन और रोहित लांबा की है, याद रखना है बच्चों। The book of life my dance with Buddha for success किसकी है? विवेक अग्निहोत्री की है। फायर ऑन द गैंग्स किसकी है? राधिका अयंगर की है। थ्रू द ब्रोकन ग्लास किसकी है? टी एन सेशन की है। किसकी? टी एन सेशन की बच्चों, ठीक है, टी एन सेशन की है। किसकी है? टी एन सेशन, याद रखना है। फिर से आ जाओ, कलर्स ऑफ डिवोशन, मैंने कहा था ना डिवोशन तो भारत के प्रति रखना है अपना, तो अनीता भारत शाह, कौन है? Anita Bharat Shah. The Indian metropolis, Indian metropolis है फिरोज वरुण गांधी की बच्चों, ध्यान रखना है। नेशन बुला रहा था, सोनल गोयल ने लिखी है, आईएएस है, ठीक है, सोनल गोयल, ठीक है। और pitch side my life in Indian cricket, तो भाई जो पिच पे पहुंच जाता है इंडियन क्रिकेट की पे, उसकी तो जिंदगी अमृत की जैसी हो जाती है। कैसी हो जाती है? जैसे अमृत हो, है ना, यानी उसके जिंदगी में तो सब मिल जाता है उसे, तो अमृत माथुर हो जाएगा। क्या? अमृत <coughs> माथुर हो जाएगा। फिर से देखो, कलर्स ऑफ डिवोशन, डिवोशन कहाँ पे है? जहां भारत नाम है, तो अनीता भारत शाह। इंडियन मेट्रोपोलिस फिरोज वरुण गांधी की है। नेशन कह रहा था, बुला रहा था, तो सोनल गोयल। और बच्चों pitch side my life in Indian cricket किसकी है? अमृत माथुर की है। किसकी? अमृत माथुर की है, ये भी रखना है याद। रिवर्स स्विंग अशोक टंडन की है, अशोक टंडन। वेस्टर्न लेन चेतना मारू की है बच्चों। द योग सूत्र फॉर चिल्ड्रन है रूपा पाई। योग से ना बच्चों में बिल्कुल रूप रूप आ जाता है, रूप पा लेते हैं वो। भाई योग क्यों कर रहे हैं बच्चे, योग के सूत्र क्यों दे रहे हो तुम बच्चों को? रूप पा जाते हैं, बहुत बढ़िया सुंदर हो जाते हैं बच्चे अगर योग करते हैं, ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है। और अजय टू योगी आदित्यनाथ, तो शांतनु गुप्ता, ठीक है, शांतनु गुप्ता याद रखना है बच्चों। Ajay to Yogi Adityanath. Reverse swing किसकी है? अशोक टंडन की है। वेस्टर्न लेन चेतना मारू की है। द योग सूत्र फॉर चिल्ड्रन किसकी है? तो ये किसकी है बच्चों? रूप, रूप पा जाते हैं बच्चे। हमें कौन सा वहां जाके लिखना है, छांटना ही तो है, इतने में भी नहीं छटेगा क्या? बिल्कुल छटेगा, आप करके देख लेना। और जब ये संडे में जब टेस्ट में आएंगी पुस्तकें तब देख लेना आप करते हो या नहीं। और अजय टू योगी आदित्यनाथ, तो ये हो जाएगा बच्चों, ये कौन है? शांतनु गुप्ता है, ठीक है। चलो आगे आ जाओ अगली वाली पुस्तक पे। अगली पुस्तक क्या है? द गोल्डन ईयर्स, तो रस्किन बॉन्ड की है, ठीक है। गोल्डन ईयर्स तो रस्किन बॉन्ड की थी। आजाद कौन से थे? एक तो आजादी था, आजादी तो अरुंधति राय कल हमने पढ़ी थी, आजादी अरुंधति राय, लेकिन बच्चों आजाद गुलाम नबी आजाद, ठीक है।
<coughs> Ghulam Nabi Azad. Heritage of trees, heritage trees of Goa, तो जो गोवा के हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई। और the day I become a runner, जब मैं रनर बन जाऊंगा ना, रनर, तो चटपने की चटपटी चीजों को मैं छोड़ दूंगा भाई, उनका अध्याय खत्म कर दूंगा, उनका अध्याय कर दूंगा समाप्त, ध्यान रखना है। द गोल्डन ईयर्स है रस्किन बॉन्ड की, आजाद है गुलाम नबी आजाद की, हेरिटेज ट्री ऑफ गोवा है पी एस श्रीधरन पिल्लई की, और the day I become a runner S Chattopadhyay की पुस्तक है। किसकी? एस चट्टोपाध्याय की पुस्तक है बच्चों, ठीक है, एस चट्टोपाध्याय की। द लाइट वी कैरी, तो ये है किसकी? मिशेल ओबामा की। किसकी? मिशेल ओबामा की। From dependence to self reliance Bimal Jalan बच्चों ध्यान रखना है, ठीक है, बिमल जालान है। The light we carry Michelle Obama की है, from dependence to self reliance Bimal Jalan की है। जीते जी ममता कह रही है कि भाई मुझे कालिया ने काट लिया, कालिया नाग ने, मुझे ऐसा लग रहा है, तो मुझे जीते जी इलाहाबाद पहुंचा दो जिससे मेरा इलाज हो जाए। और G twenty eight twenty three the road map to Indian presidency, यह है वी श्रीनिवास। किसकी है? वी श्रीनिवास की पुस्तक है। किसकी? वी श्रीनिवास की बच्चों। कोल्ड ब्लडेड लव, तो कोल्ड ब्लडेड लव के कौन है जल्दी बताओ, कौन है इसके? डॉक्टर हेमा जोशी है क्या, या गिरीश दत्त शुक्ला है? गिरीश दत्त शुक्ला है, ठीक है, ये है बच्चों कोल्ड ब्लडेड लव। दो पलकों की छांव में, तो पलकों की छांव में है ना हेमा जोशी, हेमा जोशी याद रखना है, ठीक है, पलकों की छांव में हेमा जोशी। सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन डॉक्टर राकेश पाठक हैं। और बिल्डिंग पार्टनरशिप कैप्टन हिमाद्री दास, क्योंकि पार्टनरशिप बनाओगे आप कैप्टन के संग, किसके? कैप्टन के संग बनाना पसंद करोगे पार्टनरशिप बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन हमारा है, अगला क्वेश्चन है मास्टर रेजिडेंशियल रियल एस्टेट, तो ये किसने लिखी है? अश्विंदर सिंह ने लिखी है बच्चों। War and women M A Hasan ने लिखी है, वार एंड विमेन बच्चों है ना, एम ए हसन ने लिखी है। The autobiography of God Leena Singh ने लिखी है। और monsoon a poem of love and longing ये लिखी है अभय के ने। किसने? अभय के ने लिखी है बच्चों। Prism the ancestral abode of rainbow, तो प्रिज्म की तो बात चल रही था ना, है ना, विनोद का मन कर रहा था प्रिज्म देखने का, यानी शीशा देखने का विनोद का मन कर रहा था बच्चों। कथकली डांस थिएटर, तो के के गोपाल कृष्णन, ठीक है, के के गोपाल कृष्णन, ठीक है, याद रखना है। नंबर तीन collective spirit concrete action Shashi Shekhar Vempati. और बच्चों my life as a comrade ये है के के शैलजा की। किसकी? के के शैलजा की, है ना। निलावू कुडिचा सिम्हानागल, ये किसकी है? ये एस सोमनाथ की पुस्तक है। Monsoon a poem of love and longing, ये अभय के की है। किसकी? अभय के की। तो नीलावू कुडीचा सिम्हंगल, ये किसकी है बच्चों? एस सोमनाथ की है। Monsoon a poem of love and longing, ये अभय के की है। APJ Abdul Kalam, memories never die, memory कहीं नहीं मरती, कभी नहीं। तो नसीमा, नसीमा मरे क्या ये, मरे क्या ये, जैसे झूठ तो नहीं बोल रहे। और वाई एस राजन, नसीमा मरे क्यार और वाई एस राजन, ध्यान रखना है ये एपीजे अब्दुल कलाम वाली पुस्तक के। और Vajpayee the ascent of the Hindu right, ये अभिषेक चौधरी की पुस्तक है। किसकी? अभिषेक चौधरी की। अब अगर ये जो हैं पुस्तकें, इनको कम से कम, जैसे कल की क्लास थी, कल कौन सी क्लास थी? कल बच्चों कौन सा दिन था, एक बार दिन बताएंगे मुझे? आज दो तारीख है ना। कल एक तारीख वाली जो क्लास थी ना, उसे फिर तीन में उसके लास्ट पांच मिनट देखो, फिर उसे सात में, पांच में, सॉरी पांच में, और फिर से सात में, ये तीन से चार बार देखनी ही पड़ेगी। अगर नहीं देखोगे तो पुस्तक हो जाएगी गलत। वैसे ही जो आज दो तारीख की है, आज तो देख ही रहे हो, खत्म होने के बाद ये लास्ट पांच मिनट फिर से देखनी है, फिर देखोगे चार को, फिर देखोगे छः को, और फिर देखोगे आठ को। क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें आसानी से याद कर लेते हैं हम, लेकिन कुछ ऐसी होती हैं जो जटिल है, और जो जटिल को याद करके चला जाएगा ना, वही फिर पेपर में नंबर भी लेके आएगा। इसलिए ये आपको करना है। अभी क्लास खत्म होते ही पिछले छः मिनट पीछे आप जाओगे, उस क्लास को फिर से शुरू करोगे, क्योंकि मुश्किल चीज़ है, इसलिए टॉपिक भी छोटा रखा हुआ है मैंने, है ना। कल जो है थोड़ा सा बड़ा टॉपिक हम रखने की कोशिश करेंगे एक, है ना, खेल घटनाक्रम। हमने क्रिकेट का तो निपटा दिया था, लेकिन बाकी अभी बचा हुआ है काफ़ी, ठीक है। तो खेल घटनाक्रम जो है कल हम करेंगे बच्चों, उसमें फुटबॉल के बारे में, उसमें बैडमिंटन के बारे में, टेनिस के बारे में, जितना भी डाल सकते हैं वो सब डालेंगे। और इन क्लासेस का थोड़ा थोड़ा रिवीजन भी करते रहिए, क्योंकि आपका सैटरडे और संडे में टेस्ट होगा, ठीक है। दो दिन लगातार, सैटरडे में एक से छः नंबर क्लास का, और बच्चों संडे में सात से बारह नंबर क्लास का, ठीक है। चलो अभी के लिए इतना ही रखते हैं बच्चों, फिर मुलाकात करेंगे, धन्यवाद।